दिनेश, रमेश और सुरेश एक फर्म में साझेदार हैं। लाभ का विभाजन तीन अनुपात तीन अनुपात दो में करते हैं। वे निर्णय लेते हैं कि एक अप्रैल 2015 को लाभ का विभाजन बराबर करेंगे। 31 मार्च 2015 उनका तुलन पत्र इस प्रकार है। तुलन पत्र मीन्स चिट्ठा। दायित्व, लेनदार एक लाख पचास हजार, सामान्य संचय अस्सी हजार, साझेदार का ऋण दिनेश चालीस हजार, रमेश तीस हजार, साझेदार का पूंजी दिनेश एक लाख, रमेश अस्सी हजार, सुरेश सत्तर हजार। संपत्तियाँ बैंक में रोकड़ चालीस हजार, प्राप्य विपत्र पचास हजार, देनदार साठ हजार, स्टॉक एक लाख बीस हजार, स्थायी संपत्तियाँ दो लाख अस्सी हजार। यह निर्णय लिया गया। एक, स्थायी संपत्तियों का मूल्यांकन तीन लाख इकतीस हजार होगा। दो, देनदारों पर संदिग्ध ऋणों के लिए पाँच प्रतिशत का प्रावधान बनाया गया। तीन, इस स्थिति को फर्म की ख्याति पिछले पाँच वर्षों के औसत लाभ के साढ़े चार वर्ष के क्रय के मूल्य पर होगी, जो कि क्रमशः लाभ शुद्ध चौदह हजार रुपये, सत्रह हजार रुपये, बीस हजार रुपये, बाईस हजार रुपये और सत्ताईस हजार रुपये है। स्टॉक का मूल्य एक लाख बारह हजार रुपये तक कम हुआ। ख्याति को फर्म की पुस्तकों में नहीं दर्शाया जाएगा। आवश्यक रोजनामचा प्रविष्टियाँ करें तथा फर्म का संशोधित स्थिति विवरण पत्र तैयार कीजिए।
अब इस सवाल में जैसे दिया है कि दिनेश, रमेश और सुरेश एक साझेदार हैं, एक फर्म में साझेदार हैं जिनका पुराना अनुपात दिया है तीन अनुपात तीन अनुपात दो और नया अनुपात दिया है कि अगर वो बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं तो नए अनुपात में बांटेंगे। मतलब यह निर्णय लिया गया था कि अब वो जो भी लाभ और हानि बांटेंगे उसको बराबर अनुपात में बांटेंगे, मतलब एक अनुपात एक और अनुपात एक। और एक अप्रैल 2015 को इनका जो भी बिजनेस है वो स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे स्थिति विवरण दिया है जिसमें निम्न दायित्व और जो संपत्ति है, एसेट्स है, उसके बारे में दिया हुआ है। उसके बाद यह निर्णय लिया गया था कि फिक्स्ड एसेट्स जो होगी, स्थायी संपत्ति जो होगी, वो होगी तीन लाख इकतीस हजार का पुनर्मूल्यांकन किया गया था। एसेट्स में दिया हुआ है कि फिक्स्ड एसेट्स जो है दो लाख अस्सी हजार, मतलब टू लाख एटी थाउजेंड है और उसको जब रीवैल्यूड किया जाएगा, जब पुनर्मूल्यांकित किया जाएगा तो उस केस में वो हो जाएगा three lakh thirty one thousand. इसका मतलब ये है कि यहाँ पर संपत्ति में वृद्धि हो रही है, इंक्रीज इन एसेट्स हो रहा है। जब हम फिक्स्ड एसेट्स को मीन्स टू लाख एटी थाउजेंड को माइनस करेंगे पुनर्मूल्यांकित वैल्यू से। पुनर्मूल्यांकित जो उसका मूल्य है उससे जब हम उसको मूल्य घटाएंगे थ्री लाख थर्टी वन थाउजेंड को, तो कितने की बढ़ोतरी आ रही है, फिफ्टी वन थाउजेंड की। मतलब ये इंक्रीज इन एसेट्स बोल सकते हैं इसको, और संपत्ति में वृद्धि है। उसके बाद क्वेश्चन में दिया है कि देनदारों पर पाँच प्रतिशत का संदिग्ध ऋण बनाना है, प्रावधान करना है। तो देनदार क्वेश्चन में दिए हुए हैं साठ हजार, साठ हजार का अगर हम पाँच प्रतिशत निकालते हैं, it means sixty thousand into five upon hundred करेंगे तो कितना आएगा, ये थ्री थाउजेंड आएगा। तो थ्री थाउजेंड का जो है वो देनदारों पर संदिग्ध ऋण का प्रावधान किया गया है। थर्ड इसमें बोला था कि गुडविल है, गुडविल का कैलकुलेशन करना है जिसमें पाँच साल का प्रॉफिट दिया है और उसमें साढ़े चार साल का जो परचेज मतलब जो क्रय है उससे बनाना है गुडविल को। तो गुडविल का कैलकुलेशन हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम सबसे पहले नया अनुपात निकालेंगे, नया PROFIT SHARING RATIO जो है वो निकालेंगे। तो वो किस प्रकार से निकलेगा, पुराना अनुपात दिया हुआ है वहां पर तीन अनुपात तीन अनुपात दो और नया अनुपात है मतलब बराबर बांटा जाएगा, तो नया अनुपात क्या हो जाएगा, एक अनुपात एक अनुपात एक। अब इसका जब कैलकुलेशन किया जाएगा तो उसमें हमको यह देखना है कि कौन सा साझेदार जो त्याग का अनुपात का होगा और कौन सा साझेदार है जो लाभ के अनुपात में जाएगा, मतलब सैक्रिफाइसिंग रेशियो किसका होगा और गेनिंग रेशियो किसका होगा। तो इसके लिए सबसे पहले कैलकुलेशन होगा कि हम नया अनुपात निकालेंगे। तो नया अनुपात किस प्रकार से निकाला जाएगा, old ratio minus new ratio, मतलब दिनेश का निकलेगा। ओल्ड रेशियो है three upon eight minus one upon three. जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो कैलकुलेट करने के बाद ये हो जाएगा nine minus eight upon twenty four. Nine को एट से माइनस करेंगे तो उस केस में हो जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी फोर। तो वन अपॉन ट्वेंटी फोर ये प्लस में आ रहा है तो इसलिए ये सैक्रिफाइसिंग रेशियो या त्याग के अनुपात में जाएगा। वैसे ही हम देखते हैं रमेश का three upon eight minus one upon three, इसका जब कैलकुलेशन किया जाएगा तो ये भी वैसे ही nine minus eight upon twenty four, तो इसमें भी प्लस में आ रहा है वन अपॉन ट्वेंटी फोर, तो ये भी किसका रेशियो हो जाएगा, त्याग, त्याग का अनुपात हो जाएगा, मीन्स सैक्रिफाइसिंग रेशियो में आ जाएगा। अब लास्ट हम देखते हैं सुरेश का। सुरेश का दिया है two upon eight minus one upon three, जब इसका कैलकुलेशन होगा तो कितना आएगा, six minus eight upon twenty four. जब सिक्स को हम एट से माइनस करेंगे तो इसमें आएगा minus two upon twenty four, minus minus में आ रहा है तो उस केस में ये हो जाएगा गेनिंग रेशियो या लाभ का अनुपात। अब इसी रेशियो से हम कैलकुलेट करेंगे गुडविल। गुडविल में जैसे बोला गया है कि साढ़े चार साल का जो भी है परचेस के हिसाब से निकालना है गुडविल, तो वहाँ पर गुडविल का फॉर्मूला क्या है? Goodwill equals to average profit into number of year of purchase. अब एवरेज प्रॉफिट पाँच साल का दिया हुआ है तो सबसे पहले हम एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे। एवरेज प्रॉफिट किस प्रकार से निकलेगा? पाँच साल का जो भी है प्रॉफिट उसको ऐड करके और उसको हम डिवाइड करेंगे पाँच साल से, मतलब fourteen thousand plus seventeen thousand plus twenty thousand plus twenty two thousand और प्लस ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। और जब इन सारे प्रॉफिट्स को ऐड किया जाएगा तो ऐड करने के बाद ये आएगा one lakh, one lakh upon five. पाँच से उसको डिवाइड करेंगे, जब पाँच से डिवाइड किया जाएगा एवरेज प्रॉफिट कितना आएगा? Twenty thousand. Twenty thousand average profit आया। अब इस एवरेज प्रॉफिट को हम रखेंगे गुडविल के फॉर्मूला में। गुडविल का फॉर्मूला क्या था? Average profit into number of year of purchase. Average profit कितना आया? Twenty thousand. Twenty thousand into four point five. Four point five से जब हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा नाइन्टी थाउजेंड। मीन्स गुडविल कितना है? Ninety thousand. Ninety thousand तीनों का गुडविल है तो पर्टिकुलरली एक का कितना होगा वो हम यहाँ पर नए रेशियो के हिसाब से निकालते हैं कि कौन सैक्रिफाइसिंग रेशियो में जाएगा और कौन गेनिंग रेशियो में जाएगा। दिनेश का सैक्रिफाइसिंग रेशियो था तो ninety thousand into one upon twenty four, जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा three thousand seven hundred and fifteen जो सैक्रिफाइसिंग रेशियो में था। वैसे ही हम रमेश करेंगे तो रमेश का भी ninety thousand into one upon twenty four, जब इसको कैलकुलेट किया जाएगा तो उसमें भी आएगा three thousand seven hundred and fifty, ये भी सैक्रिफाइसिंग रेशियो में जाएगा, मीन्स त्याग के अनुपात में जाएगा। और लास्ट है सुरेश, सुरेश का है ninety thousand into two upon twenty four, gaining के रेशियो में जाएगा। जब इसको कैलकुलेट किया जाएगा तो इसका जो भी गुडविल का जो पार्ट है वो आएगा सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो ये था गुडविल का कैलकुलेशन। तो सारे कैलकुलेशंस जैसे निर्णय समायोजन में दिया है सारे के सारे इस प्रकार से किए जाएंगे। अब लास्ट का जो समायोजन था वो ये था कि स्टॉक, स्टॉक जो क्वेश्चन में दिया है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, जिसको कम करके वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड तक करना है। That means इसका मतलब ये है कि इसमें संपत्ति जो है वो डिक्रीज हो रहा है, संपत्ति में कमी आ रही है। कितनी आ रही है? आठ हज़ार की। अगर हम पुराने बैलेंस शीट से अगर लेंगे तो स्टॉक कितना है? वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और रिवैल्यूड जो उसकी वैल्यू है, मीन्स पुनर्मूल्यांकित करके जो उसको लेना है, कम करना है, वो है एक लाख बारह हज़ार। जब एक लाख बारह हज़ार को माइनस करेंगे तो ये आएगा आठ हज़ार। ये संपत्ति में कमी है। अब ये सारे कैलकुलेशंस किया। अब हम सबसे पहले देखते हैं कि इसकी जो जनरल एंट्रीज है वो किस प्रकार से की जाएगी। सबसे पहले है fixed assets account debit to revaluation account fifty one thousand, जहां यह बोला गया था कि फिक्स्ड एसेट्स को इंक्रीज करना है तो इसलिए उसको डेबिट किया गया है। अब हम दूसरी एंट्री देखते हैं जिसमें कि revaluation account debit To debtors account to stock account. तो डेटर्स में जाएगा थ्री थाउजेंड जो हमने प्रोविजन किया था, और उसके बाद जो स्टॉक है उसमें जाएगा एट थाउजेंड जो कि हमको कमी करनी थी। ये हो जाएगी दूसरी एंट्री। उसके बाद दोनों एंट्रीज करने के बाद अब यह देखा जाएगा कि रीवैल्यूएशन अकाउंट में प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है। तो यहाँ पे जब हम इसको माइनस करेंगे तो प्रॉफिट दिखाया जाएगा, तो उस केस में हो जाएगा revaluation account debited to Dinesh capital account to Ramesh capital account to Suresh capital account, और इसको ओल्ड रेशियो में ही डिवाइड किया जाएगा। इसका मतलब ये कि three is to three is to two के रेशियो में ही इसको उसी अनुपात में इसको बांटा जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा दिनेश में आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड, रमेश में आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड और सुरेश में आ जाएगा टेन थाउजेंड। टोटल मिला के फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड में। अब उसके बाद क्वेश्चन में दिया है जनरल रिजर्व्स। तो जनरल रिजर्व जो सामान्य संचय है उसको भी पुराने अनुपात में ही डिवाइड किया जाएगा तीनों ही पार्टनर्स में, तीनों ही साझेदारों में। तो यहाँ पर हो जाएगा general reserves account debited eighty thousand to Dinesh capital account thirty thousand to Ramesh capital account thirty thousand और फिर to Suresh capital account twenty thousand. इसके बाद जो गुडविल का जो कैलकुलेशन किए थे, गुडविल में जो सैक्रिफाइसिंग पार्टनर्स हैं मतलब त्याग वाले जो पार्टनर्स हैं वो, और जो गेनिंग पार्टनर्स हैं वो, मतलब कि जो उनको लाभ मिलेगा वो पार्टनर्स की एंट्री भी यहाँ पे की जाएगी। तो यहाँ पे हो जाएगा सुरेश कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, क्योंकि वो गेनिंग पार्टनर है इसलिए उसको डेबिट किया जाएगा सेवेंटी फाइव हंड्रेड से, मतलब सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से। उसके बाद होगा to Ramesh capital account to Dinesh capital account three thousand seven hundred and fifty, three thousand seven hundred and fifty. तो इस प्रकार से यहाँ पर जनरल एंट्रीज की जाएंगी। अभी हमने देखा कि इसकी जनरल एंट्रीज किस प्रकार से करनी है, और अब हम देखते हैं कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट किस प्रकार से बनेगा। तीन पार्टनर्स हैं, दिनेश, रमेश एंड सुरेश। तो यहाँ पर बैलेंस दिया हुआ है कैपिटल अकाउंट का, जो पुराने वाले बैलेंस शीट में दिया है बैलेंस, अ, कैपिटल अकाउंट का, तो उस बैलेंस को हम यहाँ पे लेके आएंगे। तो क्रेडिट साइड लिखा जाएगा by balance brought down. Dinesh में हो जाएगा वन लाख, रमेश में हो जाएगा एटी थाउजेंड और फिर सुरेश में हो जाएगा सेवेंटी थाउजेंड। ये बैलेंस दिया था बैलेंस शीट में क्वेश्चन में, तो वही वाला बैलेंस यहाँ पे आएगा। अब उसके बाद रिवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट था जो हमने डिवाइड किया था पुराने रेशियो में three is to three is to two के रेशियो में, तो वो प्रॉफिट क्या था, बाय रिवैल्यूएशन अकाउंट फिफ्टीन थाउजेंड जाएगा दिनेश में, फिर रमेश में जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड, सेम वैसे ही सुरेश में फिर जाएगा टेन थाउजेंड। ये ओल्ड रेशियो में डिवाइड होकर गया है। अब उसके बाद दिया है जनरल रिजर्व्स जो हमने जनरल एंट्रीज में की थी, तो जनरल रिजर्व्स को भी ओल्ड रेशियो में डिवाइड करेंगे, तो ये हो जाएगा by general reserve account thirty thousand, thirty thousand.
और फिर ट्वेंटी थाउज़ेंड। सुरेश जिसने त्याग किया था अपना अनुपात, तो उसका यहाँ पे आ जाएगा by Suresh capital account, Dinesh में जाएगा three thousand seven hundred and fifty, वैसे ही रमेश में जाएगा three thousand seven hundred and fifty. अब हम देखते हैं डेबिट साइड की क्या एंट्रीज होंगी। टू दिनेश अकाउंट, सुरेश में जाएगा three thousand seven hundred and fifty, to Ramesh account, ये भी दिनेश सुरेश में ही जाएगा थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड and fifty. वो इसलिए जा रहा है कि जो सुरेश है वो गेनिंग पार्टनर है। अब इसके बाद हम दोनों साइड का जब कैलकुलेशन करेंगे तो डेबिट साइड में डेफिशिएंसी आएगी, तो इसलिए जो भी बैलेंसिंग फिगर है, जो भी आंसर है वो डेबिट साइड में आएगा। तो by balance carried down Dinesh में आएगा one lakh forty eight thousand seven hundred and fifty, Ramesh में आएगा one lakh twenty eight thousand seven hundred and fifty, Suresh में आएगा नाइन्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। जब इन सारों को हम टोटल करेंगे तो टोटल में आ जाएगा one lakh forty eight thousand seven hundred and fifty Dinesh में, देन रमेश में आएगा one lakh twenty eight thousand seven hundred and fifty, फिर सुरेश में आएगा वन लाख, पूरा टोटल करने के बाद। तो ये था कैपिटल अकाउंट। अब कैपिटल अकाउंट के बाद हम बनाएंगे बैलेंस शीट, मतलब चिट्ठा बनाएंगे। अभी जो हमने बनाया था साझेदारों का पूंजी खाता बनाया था, अब जो बनेगा वो बनेगा न्यू बैलेंस शीट, जो साल के आखिरी में बनता है, मतलब चिट्ठा बनेगा। चिट्ठा में इधर लाइबिलिटीज और इधर आ जाएंगे एसेट्स। तो सबसे पहले हम एसेट्स वाला पार्ट देखते हैं, मतलब संपत्ति वाला पार्ट देखते हैं। संपत्ति में फर्स्ट में आ जाएगा कैश एट बैंक, जो क्वेश्चन में दिया हुआ था फोर्टी थाउजेंड। फिर उसके बाद है बिल्स रिसीवेबल मीन्स प्राप्य विपत्र फिफ्टी थाउजेंड, जो भी क्वेश्चन में दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर है डेटर्स। डेटर्स देनदार में यह बोला गया था, यह निर्णय लिया गया था कि पाँच प्रतिशत का प्रावधान किया जाएगा या संचय किया जाएगा, बैड डेब्ट्स रिजर्व बनाया जाएगा। तो डेटर्स टोटल थे सिक्सटी थाउजेंड, उसका कैलकुलेशन करने के बाद थ्री थाउजेंड आया था, तो उस थ्री थाउजेंड को हम माइनस करेंगे बैड डेब्ट्स रिजर्व से, बैड डेब्ट्स रिजर्व के रूप में, तो ये हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड में से जब हम थ्री थाउजेंड को माइनस करेंगे तो ये आएगा फिफ्टी सेवन थाउजेंड। उसके बाद यहाँ पे आएगा स्टॉक। स्टॉक में ये बोला गया था कि कम करना है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड क्वेश्चन में दिया था, मगर यहाँ पे यह बोला गया था कि कमी करनी है वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड में, तो स्टॉक कितने में रिवैल्यूड होगा, वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड में। उसके बाद लास्ट में है फिक्स्ड एसेट्स। फिक्स्ड एसेट्स को यह बोला गया था कि उसको बढ़ाना है, उसको रीवैल्यूड करना है, जो टू लाख एटी थाउजेंड था उससे हम उसको बढ़ाकर करेंगे three lakh thirty one thousand, तो ये हो जाएगा stock fixed assets three lakh thirty one thousand. ये सारे जो ट्रांजैक्शन है ये एसेट्स के थे। अब हम देखते हैं लायबिलिटी साइड्स का, it means कि दायित्व में क्या क्या आएंगे। सबसे पहले आएगा लेनदार।
मतलब क्रेडिटर्स वन लाख फिफ्टी थाउजेंड जो पुराने बैलेंस शीट में दिया हुआ है। उसके बाद वहाँ पे दिया है पार्टनर्स लोन, साझेदारों का ऋण, उसमें दिनेश है और रमेश है। दिनेश को है फोर्टी थाउजेंड और रमेश को है थर्टी थाउजेंड। इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो ये होगा सेवेंटी थाउजेंड जो हम अमाउंट के कॉलम में लिखेंगे। अब लास्ट में हम कैपिटल अकाउंट का जो बैलेंस है, जो न्यू कैपिटल है, जो बैलेंस शीट में आएगा, तीनों के जो कैपिटल्स थे, तो यहाँ पे आ जाएगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, इसमें दिनेश, दिनेश का आ रहा था one lakh forty eight thousand seven hundred and fifty जो बैलेंसिंग फिगर था, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट साझेदारी पूंजी खाते का। दिनेश में आएगा one lakh forty eight thousand seven hundred and fifty, Ramesh में आएगा one lakh twenty eight thousand seven hundred and fifty और सुरेश में आएगा ninety two thousand five hundred. जब हम दोनों का टोटल करेंगे तो दो बैलेंस शीट में ये होता है कि दोनों का टोटल सेम आना चाहिए। जब हम दोनों का टोटल करेंगे तो संपत्ति साइड मतलब एसेट्स में भी आएगा फाइव लाख नाइन्टी थाउजेंड और लाइबिलिटीज़ में भी आएगा फाइव लाख नाइन्टी थाउजेंड। तो इस प्रकार से ये सवाल बनेगा जिसमें आपने जनरल एंट्रीज भी की हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट मतलब साझेदारों का पूंजी खाता भी बनाया है और न्यू बैलेंस शीट मतलब नया चिट्ठा भी बनाया है। तो इस प्रकार से ये वाला सवाल बनेगा।